23 माई 2023 को 2000 रुपे के नोटों पर आए बड़े फैसले के बाद अब भारतिय रिजर्ब बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास का बड़ा बयान सामने आया है उन्होंने कहा कि 2000 रुपे के नोट को सर्कूलेशन से बाहर किया गया है 2000 रुपे के नोट को क्लीन करेंसी पॉलिसी के तहट वापस दिया गया है उन्होंने कहा कि 2000 रुपे के नोट का फैसला करेंसी मैनेजमेंट का हिस्सा है और ये नोट सिस्टम में खास मकसद के तहट थे फिलहाल सिस्टम में 2000 रुपे के 3.62 लाक करोर रुपे के नोट मौजूद है किंद्रिये बैंक के गवर्णर ने कहा कि नोट बदलने के लिए बैंकों को निर्देश श्रारी कर दिये गये हैं इस बार नोट बदलने के लिए ज्वादा भीर नहीं होगी यह आम नागरी को के लिए रहत भरी खबर है क्योंकि नोट बदलने के लिए लंबी लाइनों में नहीं लगना पड़ेगा लोगों के पास नोट बदलने के लिए परियाप्त समय होगा किसी भी नियम के लिए डेडलाइन जरूरी आपको बता दे कि सभी बैंक लोगों को सही ववस्ता मुहया कराएंगे बैंक अलग से काउंटर की ववस्ता भी बैंक में होगी सिर्फ आम लोगों को ही नहीं बलकि एनराइज को भी नोटों को बदलने के लिए परियाप्त समय मिलेगा आगे आरवियाई के गवर्णर ने कहा कि किसी भी नियम के लिए डेडलाइंग तैय रखना जरूरी होता है नियम को लागो करने के लिए आख़डी तारीख तैय रखना जरूरी है लीगल टेंडर रहेंगे 2000 रुपे के नोट किंद्रिये बैंक के गवर्णर ने यह भी कहा कि फिलाल देश में 2000 रुपे के नोट लीगल टेंडर ही बने रहेंगे इंडियन करेंसी मैनेजमेंट सिस्टम का काम बहतरीन है आगे भी Indian Currency Management System काम जारी रखेगा गवर्नर ने कहा कि नौकेंद्रिये बैंक गराहकों की हर चिंता को दूर करने के लिए तयार है दिक्षांस एडुटेक लाया है दिक्षांस डिजिटल क्लास दिक्षांस डिजिटल क्लास का उपयोग कर शात्र बना सकते हैं पढ़ाई को बेहद आसान और मज़ेदार दिक्षांस डिजिटल क्लास को स्कूल में बैट कर देखना है तो पेंडराइब और स्मार्ट टीवी बनेगा सही माध्यम चलिए अब ये भी जानते हैं कि दिक्षांस डिजिटल क्लास का फ्री स्ट्रक्चर क्या होगा अगर आपको डेमो करना है तो उसके लिए आप दिक्षांस डिजिटल क्लास के यूटूब चैनल को विजिट कर सकते हैं हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब और फेस्बुक पेज को लाइक करना ना भूले धन्यवाद